हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आप सभी लोगों का स्वागत है veda Academy में। तो आज हम लोग फिर से RS Aggarwal के जो थ्योरम थी आपकी circle की, जो हम लोग की बात हुई थी, वो आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। और वो थ्योरम आपकी कोई साधारण थ्योरम नहीं है। क्यों? क्योंकि वो आपकी थ्योरम, वो आपकी एक्सरसाइज तो नहीं है, वो थ्योरम आपकी एज अ pyq यूज हुई है और कम से कम एक दो बार नहीं, कम से कम आठ नौ बार आपके exam में आई है। तो हम लोग क्या करेंगे, सर्किल्स का बेसिक समझेंगे सिक्सटी सेकंड में, जो उसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, और उसको समझ के फिर अपनी थ्योरम पे आगे स्टार्ट कर देंगे चीजें को, ठीक है। और आप लोग मुझे जानते ही हैं, my name is Shivam Patel and my education background is BTech mechanical and master in education. I have five plus year teaching experience of math और उसी एक्सपीरियंस के साथ आपकी math को आसान करते हुए जो आपके board exam में बहुत इंपॉर्टेंट है उसको पहले कर रहे हैं हम लोग, ताकि आप अपने board exam में बहुत अच्छे नंबर ला पाए, ठीक है। तो चलिएगा सर्किल्स को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं veda Academy एप्लीकेशन के बारे में, जहां पे आप सिक्स से ट्वेल्थ तक की पढ़ाई को आप अपनी बेहतरीन और शानदार बना सकते हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं सर्किल्स की। देखो सर्किल्स क्या है और हम लोग उसे कैसे ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहली चीज ये कि आप किसी भी एक फिक्स पॉइंट से, समझना मेरी बात, आप किसी भी एक फिक्स पॉइंट से निश्चित डिस्टेंस या फिर फिक्स डिस्टेंस मेंटेन करते हुए जो डायग्राम बनाते हो वो आपका circle होता है। कैसे? अगर मैं आपसे कहूं कि आपने एक डिस्टेंस ड्रॉ करी ए बी और ये ए बी है आपकी फाइव सेंटीमीटर, मैं कहूं कि आप इससे circle बना सकते हो, आप कहोगे बिल्कुल बना सकते हैं। अगर आप हमें फाइव सेंटीमीटर डिस्टेंस ना भी देते तो भी बना सकते थे। कैसे? हम स्केल को लेते, आप ये समझ लो कि आपके पास ये स्केल है, कितना जो भी हो, मैं कह रहा हूं स्केल यहां से शुरू होता है यहां तक है, लेकिन हमने क्या करा, स्केल पे त्रिकाल हम रखेंगे, त्रिकाल का एक पार्ट ए पे रहेगा, एक पार्ट दो पे रहेगा, इस तरीके से। और हम अपनी निश्चित डिस्टेंस या फिक्स डिस्टेंस को फिक्स करेंगे ए टू बी, और एक हमारे पास सेंटर, मान लीजिए हमारा सेंटर है ओ, यहां पे हम अपने त्रिकाल का जो पॉइंट होता है उसको रखेंगे और जो पेंसिल वाला पार्ट है उसको हम कहीं भी रख दें। मान लीजिए हमने यहां रख दिया, फिर हम यहां पे अगर एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो वो क्या बनता है, circle बनता है। और उसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि उसकी इस डिस्टेंस से, एक सेकेंड, उसकी ओ से जो डिस्टेंस होगी, मतलब ओ से जो आपकी डिस्टेंस ए होगी, वही ओ से डिस्टेंस सी होगी, वही ओ से डिस्टेंस बी होगी और वही ओ से डिस्टेंस डी होगी। कहने का मतलब सेंटर से, सेंटर से जो डिस्टेंस है वो क्या है, एक फिक्स डिस्टेंस है। आप ओ सेंटर से कहीं भी किसी भी जो आपके circle पे पॉइंट है वहां की डिस्टेंस आप मेजर करोगे तो आपको इक्वल डिस्टेंस मिलेगी, जिसे आप रेडियस के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, रेडियस हो गया।
अब आप कहोगे सर ये बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बस अब आपको समझना कैसे है, देखो ध्यान से। अब अगर मैं आपसे कहूं ये ओ जो है हमारा थोड़ा सा डायग्राम में अंदर लग रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, मतलब मैं आपको एक बेसिक बता रहा हूं, तो आप क्या करो इस डायग्राम में बिल्कुल ध्यान से देख के सेंटर बना लो, बिल्कुल बीचों बीच ऐसे करके ओ। तो आपको पता है कि सर ने बताया है ओ ए बिल्कुल सेम है, ओ डी इक्वल है, ओ सी इक्वल है, ओ बी इक्वल है। अब समझना मेरी बात, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो ओ ए है, ओ बी, ओ सी, ओ डी सब बराबर हैं। क्यों? क्योंकि रेडियस है। इसका मतलब ये है कि किसी भी circle में जो circle का केंद्र होता है, ये क्या है, ये सेंटर ऑफ circle है। यहां से आप circle पे किसी भी पॉइंट पे अगर डिस्टेंस मेजर करोगे तो वो इक्वल होगी। ये प्रॉपर्टी ट्रू फॉल्स में भी आती है, ठीक है। अब अगर मैं आपसे बात करूं कि सर अगर मैं ये कहूं कि ये पूरा मैं सर, मैं एक ऐसी डिस्टेंस ले जाऊं जो circle के एक तरफ से, जैसे मान लो यहां ए से लेके चल के आई और सेंटर से होती हुई सी तक आ गई, तो ये मेरी क्या हो गई, एसी हो गई। तो इसका मतलब आप कहोगे सर अभी आपने बताया था कि ये भी आर है, ये भी आर है, यानी हम एसी को क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं ओसी प्लस ओ ए, जो कि आपका आर प्लस आर हो जाएगा, यानी टू आर हो जाएगा। और ये जो टोटल डिस्टेंस है, ये आप कह सकते हो ऐसी मैक्सिमम डिस्टेंस जो सेंटर से होके जाती है उसको आप डायमीटर कहते हो, तभी आप बोलते हो yes sir diameter equal to two R. Clear? बहुत बेसिक बेसिक टर्मिनोलॉजी है आपकी, बहुत आसानी से कर सकते हो। अगर मैं आपसे कहूं कि यहां से सी डी क्या है, अगर मैं सी से डी को मिला दूं तो क्या है, तो आप कहोगे सर ये सेकेंट है भाई, जो जीवा होती है आपकी, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये डी पॉइंट है, इससे मैं कोई एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर दूं, ये क्या है, तो आप बोलोगे सर क्यों परेशान कर रहे हो, ये जो है आपकी टेंजेंट है, जिसे आप स्पर्श रेखा के नाम से जानते हो। और जो आपका ये डी पॉइंट होगा, डी पॉइंट आपका कहेगा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, पीओसी के नेम से वो जाना जाता है, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक टर्मिनोलॉजी है, आप बहुत अच्छे जानते हो, बस एक बार आपको 60 सेकंड में मैं रिवाइज कराना चाहता हूं, ठीक है। क्लियर है? अब ये 90 डिग्री पे होता है या किस पे कौन सी डिस्टेंस होती है, टेंजेंट की क्या थ्योरम है, ये हम लोग आगे समझेंगे। ये बस बेसिक टर्म थे जो आप समझ लो कि सेंटर ऑफ circle क्या है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है, ये आपका टेंजेंट है, ये पता होना चाहिए, रेडियस क्या है, सारी पॉइंट से डिस्टेंस इक्वल क्या चीज होती है, और आपका डायमीटर। क्लियर? अब आगे चल सकते हैं। चलो अब बात करते हैं हम रिजल्ट ऑन टेंजेंट की, जो टेंजेंट है उस पर रिजल्ट है, उसकी थ्योरम के बारे में बात करते हैं। अब देखो ध्यान से समझना, थ्योरम क्या कह रही है, और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि सर ये थ्योरम कोई मजाक नहीं है जो सिर्फ एक बार आपके exam में आई हो, 7 9 11 12 13 14 15, तो आप समझ रहे हो कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है, ठीक है। थ्योरम समझो, the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. समझो, सबसे पहले हमें ये पता है कि circle तो हमें बनाना ही बनाना है, मतलब हम एक circle ड्रॉ करते हैं इस तरीके से, सेंटर हमने ले लिया इसका ओ। उसके बाद कह रहा है the tangent at any point of a circle, तो हम क्या करेंगे, हमने यहां टेंजेंट बना, ये हमारा पॉइंट हो गया P। Point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact, यानी ये जो है भाई सीधी बात है, आप जानते हो ओपी क्या होगी, रेडियस होगी। तो ये कह रहा है ये जो ओपी रेडियस है ये आपकी परपेंडिकुलर है किस पे, टेंजेंट पे, ये आपका टेंजेंट, ठीक है। इसको आप नाम दे सकते हो ए हो जाएगा, ये आपका बी कर दो टेंजेंट, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत, ये चीज आपको गिवन है, इस थ्योरम से आपने इतना बना लिया। आप कहोगे सर ये चीज मुझे बना लिया, लेकिन मुझे यहाँ पे करना क्या है, थ्योरम आपकी ये कह रही है सर आपको यहाँ पे इतना करना है कि जो आपकी रेडियस है वो परपेंडिकुलर आपको दिखाना है टेंजेंट पे, यानी कहने का मतलब ये है जो आपका ओपी है ये आपको परपेंडिकुलर किस पे दिखा दोगे, एबी। इतना आपको करना है, आप इसे चाहे एज अ प्रूफ समझ सकते हैं, एज अ थ्योरम समझ सकते हैं, ठीक है। अब इसको मैं कैसे करूंगा, याद करो वो पुराने कॉन्सेप्ट अपने नाइन्थ के जिसका यहां पे यूज होने वाला है। क्यों, समझो, अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि ओपी क्या है, रेडियस है, अगर मैं यहां पे कोई पॉइंट ले लूं, क्यू ले लिया मैंने मान लो, तो ये क्या है, आप कहोगे सर ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है। अगर मैंने इसको आगे बढ़ा दिया, ये आपका हो गया आर, क्या हो गया, आर हो गया। इसका मतलब ये है, आप मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे कहूं, अभी मैंने आपको बेसिक एक डेफिनेशन बताई है कि आपके पास circle के सेंटर से जो सारी डिस्टेंसेस है वो क्या होती है, इक्वल होती है। क्या होती है, इक्वल होती है। तो यहां पे बस एक लाइन आपको मेन समझनी है। देखो आपको पता है math में क्या होता है, डायग्राम के पूरे नंबर मिलते हैं थ्योरम में, तो आपने डायग्राम बढ़िया से बनाना है, उसके बाद क्या प्रूफ करना है वो लिखना है, क्या कंस्ट्रक्शन आपने किया वो लिख दोगे, क्या कंस्ट्रक्शन आपने किया वो लिख दोगे कि हमने जो है एक OQ ज्वाइन किया है और उसको एक्सटेंड किया है कहां तक, पॉइंट आर तक। क्लियर। अब मैं जानता हूं एक चीज बहुत आसानी से कि अगर मैं ये बात करूंगा कि ओपी जो है आपकी वो क्या है, रेडियस है, और मैं ये भी जानता हूं कि जो पी है यहां पे वो क्या है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, जो मैंने अभी आपको बताया कि जहां पे जैसे आप कोई टेंजेंट ड्रॉ करते हो circle पे, तो जिस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ हो रहा है वो आपका क्या होता है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट। क्लियर। तो आपको एक चीज ये पता होनी चाहिए कि ओपी को छोड़ के सारी डिस्टेंस जो है आपकी वो ओपी से, मतलब जो सारी डिस्टेंस है वो ओपी से बड़ी होंगी सीधी सी। क्यों, ओपी आपकी रेडियस है, अगर मैं बात करूं ओपी से बड़ी डिस्टेंस, तो जो ये ओआर है ये भी ओपी से बड़ी होगी। भाई सिंपल सी बात है, ओआर तो बड़ी होगी नहीं होगी, क्योंकि ओआर इसलिए बड़ी होगी क्योंकि आप ओआर को क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो OQ प्लस QR।
ठीक है, तो आप कहोगे सर सिंपल सी बात है कि ओपी के अलावा चाहे कोई भी पॉइंट ले लो, मैंने ओआर लिया कोई दिक्कत नहीं, आप अगर मान लो यहां भी इस तरीके से कोई पॉइंट लेते हो, मैं कहता हूं ओएस ले लिया आपने, तो आपका ओएस भी ओपी से बड़ा होगा। इसका मतलब यह है कि circle के किसी भी पॉइंट पे आप अगर टेंजेंट तक के पॉइंट को मिलाते हो तो हमेशा आपका क्या है, रेडियस जो है वो छोटी रहेगी। ये चीज क्लियर है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं, अगर रेडियस छोटी रहेगी तो क्या ऐसा हमने कोई कॉन्सेप्ट या ऐसा हमने कोई डायग्राम देखा है? ध्यान से समझना कि हमने कोई इस तरह का डायग्राम देखा था कि ये हमारा पॉइंट ए है, अगर मैं इस पॉइंट से इस तरह की लाइन ड्रॉ करता हूं तो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सी होती है? ये P1 है, कुछ याद करो आपको ध्यान आ जाएगा, P3 है, ये P4 है, ये P5 है। तो आप कहोगे यस सर मुझे ध्यान आ रहा है कि अगर मैं बात करूंगा सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की तो वो क्या होगी, तो आप बोलोगे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वही होगी जो आपका क्या कर रही होगी, 90 डिग्री का एंगल बना रही होगी। यानी यहां पे हम सीधे कह सकते हैं AP3 आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, और अगर ये P और Q है तो ये जो AP3 है आपकी ये परपेंडिकुलर होगी किस पे, PQ पे। इस कॉन्सेप्ट का यूज यहां पे होगा। क्यों? वही तो कर रहे हैं कि ओपी आपका शॉर्टेस्ट है, ओपी आपका शॉर्टेस्ट है, इसका मतलब ओपी हमारा सबसे शॉर्टेस्ट है, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमारी क्या होती है, परपेंडिकुलर होगी, किस पे होगी, तो आप बोलोगे एबी। ये आपका एक थ्योरम का प्रूफ पॉइंट है कि जो आपकी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी यानी ओपी जो रेडियस है वो आपके टेंजेंट पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। अब इसका यूज करके आप आगे की theorems और आगे के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो यहां से आप ये भी कह सकते हो कि अगर हम एंगल ओपीआर की बात करें, किसकी बात करें, एंगल ओपीआर की बात करें, तो जब हमने ये प्रूफ कर दिया तो हम यहां पे ये लिख सकते हैं कि एंगल ओपीआर क्या है, हो गया हमारा 90 डिग्री हो गया। और सुनो, ये आपने थ्योरम वन में प्रूफ करा है, किसमें प्रूफ करा है? अब अगर मान लो कल को हमें कहीं पॉइंट को सॉल्व करते समय, किसी क्वेश्चन को या किसी थ्योरम को सॉल्व करते समय ये बताना पड़ा कि ये 90 डिग्री होता है, तो आप कहोगे सर ये कहां से हवा में बात कर रहे हो? नहीं, हवा में बात नहीं हो रही है। यहां पे हम लोग क्या कहेंगे कि सर हमने थ्योरम वन में एंगल 90 डिग्री प्रूफ किया था, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाला आपने कॉन्सेप्ट भी बताया था, प्रॉपर उसका क्या रेडियस होती, सारी चीजें लिख के बताई थी, तो वहां से हम लोग चीजों को कर रहे हैं। तो ये चीज क्लियर हो गई, ये एक प्यारी सी थ्योरम। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? तो एक बार आप लोग प्रॉपर बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट ले लो, सारा डायग्राम सारा। अब पता है, अब ये ऊपर अब आपके ऊपर है, चाहे तो आप एक लाइन में एक लाइन में लिख सकते हो कि जब भी हम एक पॉइंट से किसी भी और डिस्टेंस पे बहुत सारी लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वही होती है जो परपेंडिकुलर यानी 90 डिग्री एंगल बनाती है, या फिर आप उसके साथ साथ अगर ये डायग्राम बना दोगे तो मास्टर साहब आपके खुश हो जाएंगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं थ्योरम नंबर थ्री पे।
मैंने आपसे जो बात बोली थी वही ध्यान रखना, कोई भी थ्योरम अगर एक बार आई होगी तो आप जानते हो सर वो कम इंपॉर्टेंट हो जाती है, लेकिन अगर कोई थ्योरम सर आठ बार दस बार आ रही तो सर आप उसको प्लीज करा दीजिए, हमें बहुत अच्छा लगेगा। तो मेरा वही आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर कोई इस तरह की थ्योरम है जो आपके वन टू थ्री फोर समझ लो लाइन लगी पड़ी है आने में, तो फिर हम उसे क्यों छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। चलो समझ लो ये क्या कह रहा है, the length of tangent drawn from an external point to a circle are equal. सबसे पहली चीज इस थ्योरम की लाइन का मतलब समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि हमारे पास डायग्राम तो बना हुआ नहीं होगा, सिर्फ थ्योरम तो मिलेगी exam में, तो डायग्राम हम लोग आसानी से बना सकते हैं। क्यों, circle बनाना मैंने बता दिया, आप ऐसे करके एक circle बनाओगे, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है कि एक्सटर्नल पॉइंट से जो टेंजेंट है वो आपके इक्वल होंगे। तो मैं कहूं अगर आपसे कि आपने जैसे मान लो यहां इस पॉइंट पर अगर टेंजेंट ड्रॉ करना है, आपने ऐसे करके एक टेंजेंट ड्रॉ कर दिया इधर, और एक टेंजेंट आपने ऐसे करके लेगा यहां ड्रॉ कर दिया। ये अगर ए है, ये अगर बी है, तो ये कितना हो जाएगा सी, और circle का सेंटर क्या हो जाएगा ओ। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो है ना, ये तो आपके थ्योरम में बोला है तो उतना काम आपने किया है। अभी आपको प्रूफ करने के लिए क्या करना है, तो आप कहोगे थ्योरम ये कहती है कि सर आप ये प्रूफ करके बता दो कि ये जो दो टेंजेंट हैं, ये वाला और ये वाला, यानी आप कह दोगे सर हमें ये प्रूफ करके बता दो A B equal to A C, ये हमें इसमें प्रूफ करके बता दो आप। तो हम लोग कैसे करेंगे बताओ आप लोग, क्या लगता है क्या अप्रोच हमारी होनी चाहिए, क्या अप्रोच हमारी होनी चाहिए? तो आप कहोगे सर क्या हम लोग यहाँ पे अपनी प्रीवियस कोई जो हमने स्टडी की है उसको यूज करेंगे? बिल्कुल सही। यहाँ पे आप लोग बात करते हो ना अपने चैप्टर्स में कि हम लोग एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, वो यही तरीका होता है। कैसे, देखो मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं। हिंट ये है कि हम लोग यहाँ पे सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल या कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्रायंगल को यूज करने वाले। कैसे, देखो अब बात आती है कंस्ट्रक्शन की। अब किसकी बात आती है, now we are talking about construction. तो आप कहोगे सर यहाँ पे क्या कंस्ट्रक्शन हो रहा है, हम कोई घर बना रहे हैं? घर नहीं बना रहे हैं, लेकिन हम अपनी थ्योरम को प्रूव करने के लिए कुछ पॉइंट जनरेट कर रहे हैं। देखो अगर मैं सेंटर से किसी भी पॉइंट को मिला लूं तो क्या होगा, तो आप कहोगे सर ये रेडियस का काम करेगी, यानी ये भी रेडियस हो जाएगी, ये भी रेडियस हो जाएगी। और हम क्या करेंगे, इस ए पॉइंट को भी ओ से मिला देंगे। क्या करेंगे, ओ से मिला देंगे। तो कंस्ट्रक्शन में आप ये लिख दोगे join OB and OC, clear. और क्या है आपकी ये, as a radius small R, clear. और क्या ज्वाइन किया आपने, तो आप लिख दोगे ज्वाइन OA, ठीक है। अब हमें क्या प्रूफ करना है, आपके सामने बिल्कुल क्लियर है, A B equal to A C. इसको आप प्रूफ करना स्टार्ट कर, इसको आप प्रूफ करना स्टार्ट कर।
ठीक है, सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप कहोगे सर मैं अपना कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्रायंगल्स वाला जो प्रॉपर्टी आपने सिखाई थी उसको यूज कर सकता हूं। बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये दो आपके पहले देखो जो बोल रहा हूं एक लाइन है वो समझ लेना, मतलब एक मिनट में समझ सकते हो। अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे ये टू ट्रायंगल्स हैं ए ओ बी और ए ओ सी। हमारे पास अगर हम दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंस करते हैं तो हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है। अब कहोगे सर प्रॉपर्टी के नाम देखो, angle angle side, side side angle, या फिर S A S side angle side, या फिर एंगल साइड एंगल, है या नहीं है इस तरह की प्रॉपर्टी, है ना। तो इन सब प्रॉपर्टी को भी यूज कर सकते हो, या फिर एक प्रॉपर्टी है राइट एंगल ट्रायंगल, है नहीं एक राइट एंगल हाइपोटेनियस और साइड वाला, फिर आप लोग राइट एंगल ट्रायंगल्स के नाम से जानते हो, उसको भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब सुनो, तो हम क्या करेंगे, दो पहले ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कैसे करेंगे समझो। स्टार्ट का पॉइंट मैंने लिख दिया है, यहां से अब स्टार्ट करते हैं बढ़िया तरीके से। सबसे पहले लिखेंगे in triangle AOB and triangle AOC। क्या क्या है यहाँ पे, सबसे पहले आप कहोगे sir OA equal to OA, क्या है आपकी ये कॉमन साइड है। देखो हम लोग इस पे आए हैं circle वाले चैप्टर की चीजें अगर कर रहे हैं तो आपको उसकी जो बेसिक ट्रायंगल्स है, क्वाड्रिलेटरल्स है, ये सारी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। मैंने आपको इसीलिए यहां पे लिख के बोला, आपको बताया है कि अगर तीनों साइड्स इक्वल हैं तो वो कॉन्ग्रुएंस होंगे, तो हमें क्या क्या मिल सकता है। तो वो जो मैंने आपको लाइन बोली थी वो वही देखनी थी कि सर अगर मैं दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंस प्रूव करना चाहता हूं तो एक साइड एक कॉमन है, बाकी रेडियस कॉमन है, बाकी एंगल भी तो 90 डिग्री है। कहोगे हाँ सर क्यों, अभी थ्योरम वन में प्रूव किया था, वो पॉइंट लिखना है। चलो OA equal to OA हो गया कॉमन साइड, और हम क्या लिख लेंगे OB equal to OC। क्यों इक्वल है, क्योंकि आप कहोगे सर रेडियस ऑफ circle आप जानते हो किसी भी पॉइंट से कितनी भी रेडियस हो आपकी एक circle की वो इक्वल होंगी। ठीक है, तीसरा पॉइंट हम क्या ले सकते हैं, ये वाला angle, angle A B O equal to angle A C O, क्या है हमारा 90 डिग्री। अभी कहोगे सर ये कहां से 90 डिग्री आ गया, कहां से नहीं, जो अभी प्रूफ करा, तो यहां पे आप लिख दोगे ब्रैकेट में बड़ा बड़ा थ्योरम वन, यही तो आपने प्रूफ करा था, करा था नहीं करा था, करा था। तो अब यहां से इन प्रॉपर्टी को यूज करके हमारा circle क्या हो गया, जो दो ट्रायंगल्स है वो कॉन्ग्रुएंस हो गए। तो इन्हें अगले पेज पे लिख लेते हैं, क्या क्यों लिख लेंगे, लिख लेंगे ट्रायंगल ए ओ बी कॉन्ग्रुएंस हो गए किसके साथ, ट्रायंगल ए ओ सी के साथ। और मेन चीज किस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग हुए वो लिखना बहुत जरूरी है। जब exam में थ्योरम आएगी ना प्रूफ करने को, तो इसके मार्क्स इंपॉर्टेंट होते हैं स्टेप मार्किंग में आपके। तो आप कहोगे जो राइट एंगल, भाई इसके अकॉर्डिंग देखो राइट एंगल, हाइपोटेनियस और एक आपकी क्या यूज हो रही है, साइड यूज हो रही है। तो आप लिख दोगे क्या, according to According to right angle hypotenuse side के अकॉर्डिंग आपने क्या करा, circle ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर दिया, ठीक है। जैसे ही आपने ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट किया तो आप जानते हो किससे, सीपीसीटी। अब आप कहोगे सर ये क्या नई कहानी ले आए आप, सीपीसीटी। सीपीसीटी को आप बहुत अच्छे से जानते हो। सीपीसीटी का मतलब होता है corresponding part of congruent triangle. क्या होता है? Corresponding part of congruent triangle. इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, सर्वांगसम है, तो उनके जो पार्ट्स होंगे करस्पॉन्डिंग पार्ट्स वो इक्वल होंगे। करस्पॉन्डिंग पार्ट्स में आप ले सकते हो जैसे ए बी और ए सी हमने लिया था, तो उसका एक महत्व बनना चाहिए। कैसे? करस्पॉन्डिंग का भी एक सेटिंग होती है। जैसे आप चीजों को देखोगे ए बी ए सी, तो आप यहां पे लिखोगे A B equal to A C हमारी क्या है, इक्वल होगी किसके बेसिस पे, सीपीसीटी के, यानी corresponding part of congruent triangle. तो इस थ्योरम को प्रूफ करने के लिए दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। हमें A B equal to A C proof करना था, हमने प्रूव कर दिया। और ये दोनों चीजें जो ये लाइन है ना, ये जिसके कहते हैं दिल की धड़कन, ये लिखना और ये लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर ध्यान से देखते हो तो इसको लिखना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, थ्योरम वन, ठीक है। अब यहां तक कोई दिक्कत, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है, बस चीजें आपके सामने है, डायग्राम बनाओ, बढ़िया तरीके से लिखो और आगे चल चलो, ठीक है। चलो आगे बढ़े। अब बात करते हैं एक और थ्योरम है, theorem number six, prove that the tangents drawn at the ends of a diameter of a circle are parallel. सबसे पहली चीज, ये भी मैं इसलिए लेके आया हूं थ्योरम को, कम से कम आपके फोर टाइम्स आई हुई है, तो फिर मेरा फर्ज है उसको लाना, ठीक है। तो थ्योरम समझो, पहले डायग्राम बनाओ। क्या प्रूव करना है, जो आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो at the ends of a diameter of a circle are parallel. तो मैंने जो भी थ्योरम कराई, आप ये नहीं कह सकते सर मुझे ये टर्म समझ में नहीं आया। क्यों? अभी मैंने आपको बताया कि अगर हमारे पास ये circle है और ये सेंटर है ओ, और मैं आपसे कह दूं इसका हम लोग डायमीटर ड्रॉ करा हमने ये, तो ये कह रहा है drawn at the ends of a diameter, यानी डायमीटर का एंड एक ये हो रहा है और एक ये हो रहा है। तो अगर मैं इस पे टेंजेंट ड्रॉ करता हूं इस तरीके से, तो ये क्या है, पैरेलल है। यानी अगर ये ए बी है, ये सी डी है, तो हमें प्रूफ क्या करना है, तो आप कहोगे सर आपको प्रूफ करना है ए बी जो है वो पैरेलल है किसके, सी डी के। ये आपको प्रूफ करके बताना है। क्लियर? भाई सिंपल डायग्राम बनाया, डायमीटर बना दिया, ये हमें प्रूफ करना है कि पैरेलल है, ठीक है। करते हैं प्रूफ, कोई टेंशन की बात नहीं। अगर मैं आपसे ये कहूं कि ये आपकी एक ये भी तो रेडियस है, आप कहोगे हाँ सर रेडियस है, ठीक है। अब इसको बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको, क्यों? क्योंकि अगर मैं इस एंगल की बात करूं, इसको क्या लिख सकते हैं, समझना, कुछ नहीं करना है, आप सीधे बोलोगे सर जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है, आप सीधे लिखोगे क्या, अकॉर्डिंग टू theorem 1 क्या डिफाइन करता है कि जो आपकी, जैसे मान लो इसको ले लो आप क्या P और इसको ले लो Q, आप बोलोगे सर जो ये OP हमारी रेडियस है, अभी हमने theorem 1 में प्रूव किया है कि OP जो है वो परपेंडिकुलर होगी AB पे, इसका मतलब एंगल OPB क्या हो जाएगा 90 डिग्री। अगर OPB आपका 90 डिग्री है, कोई दिक्कत नहीं है, समझना बात को। अगर OPB 90 degree है तो हम इसे QPB भी 90 डिग्री लिख सकते हैं, तो आप बोल दोगे एंगल OPB अगर हमारा 90 डिग्री है तो हम एंगल QPB भी 90 डिग्री, ठीक है। सेम ऐसे ही, सेम ऐसे ही अगर मैं इस एंगल की बात करूं तो, तो आप कहोगे कोई दिक्कत नहीं सर, यहां लिख लेते हैं अच्छे से, क्या लिख लेते हैं, वही चीज अकॉर्डिंग टू theorem 1 जो हमारी रेडियस है OQ वो रेडियस है, और हमारा जो OQ है वो किस पे परपेंडिकुलर है, CD पे। तो अगर हम लिखते हैं एंगल OQC 90 degree, तो वहां से आप ये लिख सकते हो PQC भी लिख सकते हो आप, एंगल PQC भी क्या लिख सकते हो 90 डिग्री। तो आप कहोगे सर मैंने ये चीज पढ़ी है अपनी क्लास 9th में भी, क्लास 8th में भी, क्या कि अब समझना कहां से पॉइंट आ रहा है कि अगर दो लाइनें पैरेलल हैं और कोई ट्रांसवर्सल लाइन उन्हें कट करती है तो इंटीरियर एंगल हमारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, होते नहीं होते। तो वही चीज आप यहां पुट कर दोगे क्या, जिसे अगले पेज पे लिख ले, चलो अगले पेज पे लिखते हैं if alternate, अब यही तो सब पॉइंट इंपॉर्टेंट है, if alternate interior angle equal, तो इसका मतलब यह है कि ये जिन लाइनों के, जिन लाइनों के बीच में इंटीरियर एंगल बन रहा है, जैसे अगर ये ए बी है, ये सी डी है और ये हमारी पी क्यू क्या है, एज अ ट्रांसवर्सल लाइन है, तो जिन लाइनों के बीच हमारे एंगल इक्वल आ रहे हैं वो लाइनें हमारी क्या होंगी भाई, वो प्रॉपर्टी पैरेलल में तो फॉलो होती है भाई, ये पैरेलल होती हैं तभी तो हम कहते हैं कि सर ये एक्स है तो हम ये भी निकाल सकते हैं, ये भी एक्स होगा, करते नहीं करते हैं ऐसा। तो यहाँ पे अगर एंगल पहले से इक्वल हमारे पास आ रहे हैं तो हम कह देंगे sir A B parallel C D, ये हमें प्रूव करना था, ये हमें।
देख लो आप, आपके सामने सारी चीज, बात समझ में आ गई। तो अगर आप ये बनाते समय आपने ये चीज यहाँ पे लिख दी पॉइंट कि सर ओपीबी क्यूबी मतलब ये 90 डिग्री है, तो अगर हमारा ओपीबी या फिर आप बोलोगे अगर हमारा ये एंगल, हमने ये एंगल दोनों 90 डिग्री प्रूफ कर दिया है, ये दोनों सब कुछ 90 डिग्री प्रूफ कर दिए, तो हमें कुछ नहीं करना, हमें सिर्फ ये बोलना है कि सर ये एंगल इक्वल है। और इंटीरियर एंगल इक्वल कब होते हैं, जब हमारी दो पैरेलल लाइन एक ट्रांसवर्सल लाइन को कट करती है। क्या करती है, जब हमारी दो पैरेलल लाइन को एक ट्रांसवर्सल लाइन कट करती है। तो ये चीज तो पढ़े हो ना, तो इस तरह से आपको चीजें करनी थी। और यहां से अगर आपके किस्मत अगर अच्छी हुई, किस्मत अच्छी इसलिए बोल रहा हूं तो क्या पता board exam में यही थ्योरम आ जाए तो आप कहोगे सर ये तो मैंने पढ़ी थी और फटाक से कराया है पांच पांच नंबर दस नंबर के लिए, चार चार नंबर तीन तीन नंबर छह नंबर के लिए, इस तरीके की चीजें करनी होगी, ठीक है। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर पे इसी थ्योरम से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन होंगे उसको करेंगे अच्छे से। Thank you so much.